नमस्कार साथियों, जय हिंद। अगर आप भी बिहार पुलिस के एग्जाम दे रहे हैं तो आपको पता ही है डेट निकल गया है और आप में से सारे लोगों ने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लिए होंगे। तो ऐसे कम समय में बचता है कि हम जितना हो सके प्रैक्टिस कर सके, इसलिए हमने केंद्रीय चयन परिषद बिहार पुलिस का जो है वॉल्यूम टू, किसका वॉल्यूम टू हमने लेकर के प्लेटफॉर्म का लेकर के आए हैं, जो कि वॉल्यूम टू एकदम नया नया ताज़ा निकला है, जो करंट अफेयर का निर्भर पर निर्भर करता है। हम आपको इस तरीके से सारे पेपर को दिखाने के ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। आइए एक एक क्वेश्चन को हम लोग करने का ट्राई करते हैं। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि स्क्रीन आपको दिख पाए। ये सेट नंबर वन हम लोग करेंगे, सेट नंबर वन, ठीक है ना। तो स्क्रीन को हम जूम कर ले रहे हैं। देखिए ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि चंद्रमा हमारा जो लैंडर था, रोवर था, वो चंद्रमा पर खोज किया, उससे रिलेटिव था। आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये करंट में ही ये जो बुक है सीरीज निकाला गया है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है, क्या कह रहा है कि चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर सफल लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? दुनिया का पहला देश कौन बना ये बताना है। तो कौन बना है सफल लैंडिंग करने वाला? भारत हो जाएगा, option B, option B is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीवार के पीछे खड़े एक व्यक्ति की आवाज़ पहचानी जा सकती है। भाई दीवार के पीछे कोई व्यक्ति खड़ी है दीवार के पीछे, तो उसकी आवाज़ को कैसे पहचाना जाएगा? तो विवर्तन एवं उसकी गुणता के कारण हम पहचान सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाती है, ठीक है ना। आइए अगली क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री। देखते चलिए ध्यान से, सारे क्वेश्चन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि ध्वनि तरंग की आवृत्ति, ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की मानक इकाई क्या है? तो ध्वनि तरंग तो हर्ट्ज से मापा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि सही विकल्प से रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। एक वस्तु की लंबाई ऊपर की ओर फेंका जाता है, ठीक है भाई, एक वस्तु को लंबवत फेंका जाता है ऊपर की ओर, उसके ऊपर उठने के दौरान स्थितिज ऊर्जा क्या होगा और गतिज ऊर्जा क्या होगा? तो जब जितना आसमान में जाएगा उसका स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगा और गतिज ऊर्जा घटेगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए ए और सी दोनों में सेम चीज़ें दे गया, तो इनमें से कोई लगा लीजिए, कोई दिक्कत होने वाली बात तो है नहीं, ठीक है, कंफ्यूजन होना, ये दोनों सेम ही टाइप के मिल गया था ऑप्शन में। आइए अगली हमारा क्वेश्चन क्या है आपके सामने पाँच नंबर का है क्वेश्चन नंबर कि पी प्रकार के अर्धचालक द्वारा, पी प्रकार के अर्धचालक द्वारा उपार्जित आवेश के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? पी प्रकार के अर्धचालक है, उसमें उपार्जित आवेश है, ध्यान देना, तो जो पी प्रकार के चालक होता है वो पॉजिटिव होता है, ठीक है ना, लेकिन जब इसमें उपार्जित कह दे तो आपका उदासीन हो जाएगा, उपार्जित का इसलिए उदासीन, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाती है, ठीक है।
अगला हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, इंग्लिश से है कि choose the opposite of the word given below. High paid, high paid का अपोजिट वर्ड क्या होगा? तो हाई पेड का मतलब क्या होता है, हाई पेड का मतलब क्या होता है, आगे, तो इसका अपोजिट हो जाएगा रिड्यूस, है ना, आगे पीछे रिड्यूस हो जाएगा इसका opposite word, option number C. Choose the correct voice, she give me a gift, she give me a gift हो जाएगा इसका करेक्ट वॉइस क्या हो जाएगा, तो ये एक्टिव वॉइस है, इसका पैसिव बदलना है तो क्या हो जाएगा इसका, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे, तो I was, I was given a gift, option number C हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी। अच्छा ये क्वेश्चन नहीं दिख पा रहा था, ऑप्शन नंबर सी हो गया, ठीक है, ये ऑप्शन आप देख लीजिएगा। अगले नंबर का क्वेश्चन हमारा आपके सामने है कि बीरेन डंगवाल के अनुसार हमारी नींद में भी क्या चलता है। भाई बीरेन डंगवाल जो कवि जी थे उन्होंने क्या कहा कि हमारी नींद में भी व्यापारिक जीवन, जो जीवन का व्यापार है वो चलते रहता है, ठीक है, जीवन व्यापार चलते रहेगा। नाइन क्वेश्चन नंबर की किनका जन्म ननकाना साहब में हुआ, तो ननकाना साहब का जन्म किनका हुआ, गुरु अर्जुन का, गुरु गोविंद का, गुरु नानक का या गुरु रामदास का। तो आप कहोगे कि ननकाना में जन्म हुआ है गुरु नानक जी को, ननकाना में जन्म हुआ। ओके भाई, अगले नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है आपके स्क्रीन के ऊपर कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म डैश जिला में हुआ। भाई रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? जमुई, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, सीतामढ़ी। कहाँ? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बेगूसराय में, ठीक है ना। अगर और आपको जल्दी जल्दी लग रही है, टाइम आपको ज़्यादा चाहिए तो आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि गैस की मात्रा व्युत्क्रमानुपाती होगा। गैस की मात्रा किसके व्युत्क्रमानुपाती होगा? तो वो हो जाएगा दाब के व्युत्क्रमानुपाती होगा, ठीक है, दाब के व्युत्क्रमानुपाती होगा। यहाँ थोड़ा इस पर ध्यान से देखिएगा, निम्न में से निम्नलिखित ठोस में से चालकता का सही क्रम बताना है। चालकता का सही क्रम कि किससे ज़्यादा जाएगा, तो भाई जो धातु होगा उसमें सबसे ज़्यादा जाएगा, है ना। धातु इसमें देखिए धातु सबसे ज़्यादा है, आगे है धातु, धातु ग्रेटर देन, धातु ग्रेटर देन किससे, कुचालक से, और कुचालक से ग्रेटर है अर्धचालक, है ना। पहले सबसे ज़्यादा धातु में जाएगा, फिर अर्धचालक में जाएगा, तब कुचालक में जाएगा। तो दोनों कंडीशन में कुचालक देख लीजिए यहाँ पे कम है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है ना। थर्टीन कहाँ से शुरू हो रहा है, दिख पा रहा है, ये रहा थर्टीन क्वेश्चन नंबर।
निम्नलिखित में से किससे कोकेन प्राप्त होगा? कोकेन किससे प्राप्त होगा? एराइथ्रोजाइलम कोका से। एराइथ्रोजाइलम कोका से कोकेन प्राप्त होती है। नेक्स्ट है कि alkane C six H fourteen में से कितने श्रृंखलाएं समावयवी प्राप्त किए जा सकते हैं? ठीक है, कितने श्रृंखलाएं समावयवी प्राप्त किया जाएगा? तो पांच श्रृंखला प्राप्त किया जाएगा। इसको बनाना पड़ेगा, हमारी स्क्रीन इतनी बढ़िया नहीं कि यहाँ पे करके आपको बताएं। ठीक है, विद्युत अपघटनी परिष्करण का उपयोग निम्न में से किन आधारों के शुद्धिकरण हेतु होगा? तो ये हो जाएगा कॉपर और जिंक के शुद्धिकरण के लिए। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है, अगला क्वेश्चन आपको दिख पा रही है सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन, हाँ ये रहा सिक्सटी नंबर का। क्या है कि निम्न में से किसकी आकृति पिरामिड है? किसकी आकृति पिरामिड होगा? तो बी एफ थ्री का पिरामिड होगा। देखिए कि किस तरह, किस तरफ कैसे बनेगा इसका, तो बी यहाँ पे बन जाएगा और एफ यहाँ बनेगा और एक एफ एफ यहाँ बनेगा और एफ यहाँ, तो ये पिरामिड तरीके से इस तरीके से ऐसे बन जाएगा। ठीक है ना, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सेवन है सेवनटीन, प्रोपीन में कितने लैम्बडा और पाई बंध पाए जाते हैं? तो इसमें हो जाएगा D, sorry C option number आठ और एक पाई पाया जाएगा किसमें? प्रोपीन में। ओके भाई साहब, आइए अगले नंबर के क्वेश्चन अठारह नंबर देख लीजिए। क्या है अठारह नंबर में, निम्नलिखित में से किसका उपयोग नॉन स्टिक बर्तन बनाने में किया जाएगा? नॉन स्टिक बर्तन बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? पॉलीस्टाइरीन को, पॉलीथाइलिन को, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। नॉन स्टिक बनाने के लिए पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन का यूज किया जाता है। ठीक है, किसने अपनी आवर्त तालिका में अंतरालों के आधार पर अभी कुछ और खोजे जाने वाले तत्वों के अस्तित्व की भविष्यवाणी की थी? तो मेंडलीफ साहब थे, जब तत्वों को सजा रहे थे तो उसने जगह जगह पर तत्व को छोड़ दिया था कि अभी भविष्य में और खोजा जाएगा मेंडलीफ पर। ठीक है, कॉलम एक को कॉलम दो से मिलाना है। मक्खन क्या होगा? मक्खन कॉलम एक को कॉलम दो से मिलाइए। ठीक है, देखिए मक्खन जो हो जाएगा वो मक्खन किससे मिलेगा? यहाँ आप देखेंगे कि इससे हो जाएगा एक के चार। तो ऑप्शन में ढूंढिए, एक के चार सिर्फ एक ही है ऑप्शन नंबर ए में, किसी और में नहीं है, तो ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ से आप देख लीजिएगा किसका क्या है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, ट्वेंटी वन नंबर का कि पेप्टाडोग्लाइकोन उपस्थित होता है, पेप्टाडोग्लाइकोन उपस्थित होगा किसमें होगा? तो बहुत से जीवों की कोशिका भित्ति में होगा। पेप्टाडोग्लाइकोन कहाँ होगा? बहुत से जीवाणुओं की कोशिका भित्ति में होगा, ठीक है। इनमें से कौन, इनमें कौन आहार संतुलित बैलेंस डाइट न होने के कारण वाला रोग होगा? आखिर जब हमारा संतुलित डाइट नहीं मिलेगा तो हमें कौन सा रोग हो जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने दिया गया है। कौन सा हो जाएगा? हीनता जनित हो जाएगा। हीनता जनित मतलब कमजोरी छा जाएगा, है ना, कमजोरी हो जाएगा। तेईस नंबर का क्वेश्चन है, तेईस और चौबीस नंबर देख लेते हैं। तेईस में क्या कहा जा रहा है कि इनमें कौन अंतःस्रावी इंडोक्राइन ग्रंथि है? अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सा है? तो यहाँ पे देखिएगा आप कि वृषण क्या है, ह्यूमन में बनता है, सॉरी मेल में बनता है ना, वृषण मेल में बनता है। अंडाशय कहाँ, फीमेल में बनती है। और पाराथायरॉयड ग्रंथि से भी एक ग्रंथि निकलती है, पर ये क्या है, ब्रूनर ग्रंथि नहीं है। तो इसमें कौन सा नहीं हो जाएगा? ये हो जाएगा बी ऑप्शन नंबर राइट, ठीक है। नेक्स्ट है चौबीस नंबर क्वेश्चन कि पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम व हृदय, हृदय के बीच कौन सा तरल भरा रहता है? देखिए पेरिकार्डियम और हृदय के बीच कौन सा तरल भरा रहेगा? तो पेरिकार्डियम द्रव भरा रहेगा, पेरिकार्डियम द्रव, ठीक है ना मेरे भाई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि मेंडल के दूसरे नियम स्वतंत्र अव्यूहन के नियम को दर्शाया जाता है। मेंडल के दूसरे नियम को स्वतंत्र अव्यूहन के लिए दर्शाया जाएगा तो क्या हो जाएगा? द्विसंकर क्रॉस। देखिए हमें पता है कि आपके पास टाइम बहुत कम है, इसलिए फटाफट हमें सिर्फ ऑप्शन ही बताना है, तो फटाफट करते चले जाते हैं। रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर तथा श्वसन गति का नियंत्रण किसके द्वारा होगा? तो श्वसन गति का नियंत्रण मेडुला द्वारा किया जाता है। कौन सा ऑप्शन? सी हो जाएगा, मेडुला। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ, वर्ष उन्नीस सौ साठ, सॉरी माफ कीजिएगा, वर्ष उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र और डैश का गठन करके बम्बई राज्य का भाषाई आधार पर विभाजन किया गया था। किसको? उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र और गुजरात को किया गया था, अलग किया गया था, ठीक है, ऑप्शन डी। ए बी रक्त समूह में क्या नहीं होगा, क्या होगा? तो ए बी रक्त समूह जो होता है एंटीबॉडी इसमें नहीं पाया जाता है, ए बी रक्त समूह में एंटीबॉडी नहीं पाया जाएगा, ठीक है। आइए अगले नंबर का क्वेश्चन क्या है हमारा, एक पौधा में इनमें से क्या एक बीज में परिवर्तन होगा? तो पौधा का कौन सा भाग बीज बनता है? बीजाणु से बन जाएगा, ठीक है, बीजाणु से। निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे लंबा पेड़ है? दुनिया का सबसे लंबा पेड़ कौन सा है? रेडवुड। रेडवुड दुनिया का सबसे लंबा पेड़ होता है, ठीक है। आइए और अगले नंबर क्वेश्चन, अगले नंबर का यहाँ है, सर्वाधिक सौर ऊर्जा ग्रहण करता है। भाई सर्वाधिक सौर ऊर्जा कौन ग्रहण करेगा? तो वो करेगा फसल का खेत। फसलों की जो खेत होती है सबसे अधिक सौर ऊर्जा ग्रहण करने वाली होती है। बाकी यहाँ पे बत्तीस नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए कि निम्न में से संस्थान व निम्न में से संस्थान व उसके स्थान का कौन सा जोड़ा सही है? राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान क्या पुणे में है? नहीं, पुणे में या नहीं है, बॉम्बे में है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, जोड़ा सही है। ठीक है, इनमें से कौन सा जोड़ा सही हो जाएगा? तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। राष्ट्रीय पोषण संस्थान आपका बी है। ठीक है, तो ये आपको कमेंट में बताना है, इसका कमेंट कमेंट में बताना है कि क्या होगा। ठीक है ना, कोई क्वेश्चन छोड़ेंगे कमेंट करेंगे तभी तो मज़ा आएगा। बाकी मैथ हम लोग नहीं करने वाले हैं, मैथ जो भी देख रहे हैं देख लीजिए ध्यान से, इसे आप सोल्व कर लेना। थर्टी थ्री, थर्टी फोर और थर्टी फाइव तक, थर्टी फाइव तक आपका मैथ दिया गया है। ठीक है, थर्टी सिक्स वाला देख लेते हैं। थर्टी सिक्स में क्या है? थर्टी सिक्स आपके सामने कि ब्रिटेन के किस कानून के द्वारा भारतीय प्रतिनिधियों का भारतीय प्रतिनिधियों का विधान परिषद इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल के चुनाव में पहली बार सीटों का आवंटन किया गया था? तो ये हो जाएगा आपका अठारह सौ बहत्तर। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एच के अनुसार किसी राज्य को विधानमंडल निधि निम्न निधि से पंचायत का सहायता अनुदान देने का प्रावधान कौन कर सकता है? तो भाई तिहत्तरवें संविधान जो था किससे था? राज्य राज्य समिति से था, है ना, तो पंचायती राज से था। तो पंचायती राज है तो राज्य संचित निधि तो यूज करेगा, आ, इसका गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट थोड़ी नहीं करेगा, राज्य सरकार ही करेगा। ठीक है, मानव विकास रिपोर्ट निम्न में से किसके द्वारा प्रकाशित किया जाएगा? तो जो मानव विकास रिपोर्ट होता है वो यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है, यूएनडीपी यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, अगला क्या है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कारक एकाधिकार में होते हैं? किस प्रकार में होगा? एकाधिकार में, तो पूंजीवादी का एक अधिकार में होगा। ठीक है, अगला हमारा है चालीस नंबर क्वेश्चन। चालीस नंबर दिख पा रहा है? चालीस नंबर देखिए क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी प्रशांत महासागर का ज्वालावृत्त के अंतर्गत आता है? तो ये हो जाएगा आपका फ्यूजियामा, फ्यूजियामा हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ देखिए इकतालीस नंबर मैथ है, बयालीस मैथ है, उसके बाद तैतालीस नंबर देख लीजिए जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, है ना, तैतालीस।
तैतालीस में क्या है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत की प्रथम कैबिनेट में शिक्षा विभाग का प्रभार किसके पास था? शिक्षा विभाग का प्रभार किसके पास था? तो वो था मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जी के पास में। ठीक है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। और देखिए अगली क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर चौवालीस। क्या कह रहा है कि मंदाकिनी नदी, कौन सा? मंदाकिनी नदी डैश में अलकनंदा नदी से मिलती है। कह रही है कि मंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी का मिलन कहाँ पे होता है? तो होता है रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन नंबर सी लगा लीजिएगा, ये सब मोस्ट इंपोर्टेंट पेपर है। ठीक है, पैंतालीस नंबर देख लीजिए। जब किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक लोग लगे होते हैं तो इसे किस नाम से जाना जाएगा? ये इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। किस नाम से जाना जाएगा? एक से अधिकता से, यानी जरूरत से ज़्यादा लोग लगेंगे तो उसको प्रच्छन्न बेरोजगारी के नाम से जाना जाएगा, प्रच्छन्न बेरोजगारी। छियालीस नंबर में है कि निम्न में से कौन सी साहित्यिक कृति संध्याकर नदी द्वारा, संध्याकर नंदी द्वारा रचित है? कौन सा हो जाएगा? रामचरित्र रामपाल चरित्र। ठीक है, रामचरित्र रामपाल चरित्र हो जाएगा। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन, उससे पहले सैंतालीस देख लीजिए। ग्रीडा नामक लोक नृत्य इनमें से किस राज्य से संबंधित है? ग्रीडा जो लोकप्रिय नृत्य है वो है मध्य प्रदेश का Grida. The last queen of Kashmir नामक उपन्यास के लेखक कौन है? The last queen of Kashmir नामक उपन्यास के लेखक कौन है? राकेश गौल, राकेश कौल है। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनचास, उनचास दिख पा रही है। क्या है कि निम्नलिखित में से किस कार्य के मूल्य को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं किया जाएगा? तो इस सारे को शामिल किया जाएगा, गृहिणी कार्य को छोड़ करके। राष्ट्रीय मूल्य थोड़े होता है गृहिणी, है ना। ऑप्शन डी हो जाएगा। बरही दिहिंग निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? बरही दिहिंग किस सहायक नदी हो जाएगा? यह ब्रह्मपुत्र के सहायक नदी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए लगा लीजिएगा। ठीक है, और देखिए निम्नलिखित में से कौन मुगल सम्राट अकबर के शासन काल के दौरान भारत में रहता था? जब मुगल सम्राट अकबर का शासन काल था, अकबर का शासन काल था तो कौन इनमें से भारत में रहता था? अब्दुल रहीम खाने खाना रहता था। ठीक है, अब्दुल रहीम खाने खाना, ऐसे याद रखिएगा कि खाना खाने के लिए सम्राट अकबर के पास में रहता था। ठीक है ना। तिरपन नंबर क्वेश्चन, तिरपन नंबर और सॉरी बारह बाय बावन नंबर छूट गया ना, देख लीजिए।
प्रसिद्ध तमांग मठ निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तमांग मठ किस राज्य में स्थित है? प्रसिद्ध तमांग मठ किस राज्य में स्थित है? तो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में, तमांग राज्य में स्थित है। ठीक है, तिरपन है कि उमानंद असम में स्थित एक डैश है। क्या है भाई? उमानंद असम में स्थित एक द्वीप है, न घाटी है, न झील है, न नदी है, क्या है? द्वीप है। ठीक है, संविधान सभा के लगभग 300 सदस्यों ने भारत के संविधान को लिखने के लिए डैश तक समय समय पर बैठक किया था। बताइए, संविधान सभा को लिखने के लिए कितने वर्ष तक बैठक हुआ? तो संविधान सभा पहले जान लीजिए कि कितने दिनों में लिखा गया, तो दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन का समय संविधान में लिखने में लगा, यानी कि लगभग तीन वर्ष। तो इसका हम ऑप्शन ए लगाने वाले हैं, तीन वर्ष। पचपन नंबर है, नोवाक जोकोविच एक पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं, उनका संबंध किस देश से है? नोकाब नोकाब जोकोविच एक पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं, उनका संबंध सर्बिया से है। उनका संबंध किस देश से है? सर्बिया से हो जाएगा। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर छप्पन के साथ आगे बढ़ते हैं। थोसेघर जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? थोसेघर जलप्रपात किस राज्य में स्थित होगा ये बताइए। तो चार ऑप्शन आपके सामने है। थोसेघर जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो हो जाएगा आपका महाराष्ट्र में। थोसेघर जलप्रपात महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, वेद ऋषि कपिल की संबंध भारतीय दर्शन के डैश संप्रदाय से है। तो कपिल जी के संबंध किससे है? सांख्य दर्शन से था, सांख्य दर्शन से। और आ, मैं आपका वैशेषिक न्याय और मीमांसा किसके किसके है, कमेंट में आप हमें जरूर बताएँ। ठीक है, देखिए शिक्षा वेद ऋषि तो हो गया। शिक्षा की वर्धा योजना कब लागू किया गया था? शिक्षा की वर्धा योजना अंठावन का हो जाएगा बी, उन्नीस सौ सैंतीस में शिक्षा का वर्धा योजना लागू किया गया था। उनसठ क्वेश्चन नंबर क्या कहा जा रहा है कि भारत के संविधान का कौन सा भाग वित्त संपत्ति अनुबंध और मुकदमा यानी सूट से संबंधित है? तो संपत्ति में मुकदमा अनुबंध किससे संबंधित है? तो आपको पता है कि संबंध संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया और उसको 300 के क में यानी कि ए में रखा गया है, 300 के क में रखा गया है और ये भाग नंबर सॉरी बारह से संबंधित है। ठीक है, साठ क्वेश्चन नंबर देख लीजिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी के किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में आंग्ल नेपाल युद्ध लड़ा गया था। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर थे लॉर्ड हेस्टिंग, लॉर्ड हेस्टिंग जिसके शासनकाल में क्या हुआ था, आंग्ल नेपाल युद्ध लड़ा गया था। क्लियर हो गया। देखिए फिर से इकसठ नंबर क्वेश्चन आपका मैथ है और आपका बासठ नंबर भी आपका मैथ है। तो ये सब मैथ तो चूंकि हम यहाँ सॉल्व नहीं करने वाले हैं। तिरसठ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर लग चुका है। तिरसठ नंबर में देख लीजिए क्या करने वाले हम लोग। निर्देशांक अक्षों को रेखा, देखिए ये भी आपका मैथ हो गया। चौंसठ नंबर का भी मैथ हो गया और पैंसठ नंबर का मैथ हो गया। टोटल आपने देखा कि सात मैथ आपको यहाँ से मिल गया, तो छः सात मैथ तो कॉमन है ही, एग्जाम में पूछेगा ही। ठीक है, छियासठ नंबर को देख लेते हैं क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। द्वितीय पंचवर्षीय योजना महालनोबिस के विचार पर आधारित था। हाँ भाई बिल्कुल सही है, महालनोबिस पर आधारित था। महालनोबिस ने कोलकाता में भारतीय सांख्यिकी संस्थान स्थापना किया था क्या? हाँ किया था ना। तो कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? न तो एक और न ही दो गलत है, यानी कि दोनों के दोनों सही है, सत्य है। ठीक है, सड़सठ नंबर में कहा जा रहा है कि किस राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण नालसा का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? किसे राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो ये था किसको? न्यायमूर्ति संजय किशन कौल का। देख लीजिए इसका कैसे किया जा रहा है कानून, राष्ट्रीय कानून सेवा न्यायमूर्ति संजय किशन कौल। ध्यान रखिएगा, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ से। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 68 देख लीजिए। जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज 2023 कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये आयोजित किया गया था बंगाल के खाड़ी में, जहाँ जापान और इंडिया का मैरीटाइम एक्सरसाइज हुआ था, बंगाल की खाड़ी में हुआ था। ठीक है, आगे देखिए, लौह अयस्क की खान बादाम पहाड़ किस राज्य में स्थित है? देखिए ये भी ध्यान रखिएगा कि जो आ, आ, क्या है लौह अयस्क की खान क्या है, बादाम पहाड़ है। बादाम पहाड़ को लौह अयस्क का खदान कहते हैं। ठीक है, अब ये कहाँ किस राज्य में पाया गया था? तो ये आपका उड़ीसा राज्य में पाया गया था, उड़ीसा में, उड़ीसा में। ठीक है, सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने तेजस 2.0 मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है। तो बताना ये है कि इसमें तेजस क्या है, इसमें तेजस क्या है? तो ये लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट था, light combat aircraft, option number A हो जाएगा। ठीक है, लीजिए आपके सामने इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृति संघ यानी कि इस्कॉन की स्थापना किसके द्वारा किया गया, किसने किया था? तो आप कहोगे कि तो बहुत आसान है, भक्ति वेदांत स्वामी प्रभु प्रभुपद ने, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृति का संघ का स्थापना किए थे। बहत्तर नंबर है कि भारत में प्रांतीय स्व स्वायत्तता का प्रवेश, भारत में प्रांतीय स्वायत्तता का प्रवेश कब हुआ था, किस परिषद के द्वारा किया गया था? तो 1935 में भारत सरकार अधिनियम से जुड़ा हुआ है, ठीक है, 1935 ऑप्शन नंबर डी लगा लीजिए। एक क्वेश्चन नंबर है 73 कि निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? प्रत्यक्ष कर नहीं है तो बताइए कौन सा होगा? यहाँ पे वस्तु और सेवा का कर जो है प्रत्यक्ष नहीं है, अप्रत्यक्ष है। अप्रत्यक्ष क्यों हुआ? क्योंकि वस्तु और सेवा पर जीएसटी लगाया जाता है। जीएसटी, हम लोग जीएसटी भरते हैं ना, कुछ भी पैकेट वाले खाते हैं तो जीएसटी भरते हैं, तो वो जीएसटी अप्रत्यक्ष कर होता है, इस बात को ध्यान रखिए। अगला नंबर आपके सामने है चौहत्तर नंबर कि गांधी सागर बांध निम्न में से किसका हिस्सा है? गांधी सागर जो बांध है वो चंबल नदी पर बना है, तो इसका हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। भारत की संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब पेश किया गया था? भारतीय संसद में पहला लोकपाल विधेयक 1968 में पेश किया गया था, पहले लोकपाल विधेयक। ये देख लीजिए कि भारत के उच्चतम न्यायालय का आदर्श वाक्य क्या है? तो भारत के जो उच्चतम न्यायालय उसका आदर्श वाक्य है यथो धर्मास्तयो जय, यथो धर्मास्तयो जय, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगले सतहत्तर नंबर की राज्य विधायिका द्वारा पारित कुछ प्रकार के विधेयकों को भारत के राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित करने का अधिकार किसके पास होगा? तो ये हो जाएगा राज्य सरकार के राज्यपाल के पास में, राज्य के राज्यपाल के पास में, ठीक है, राज्य के राज्यपाल के पास में। अठहत्तर नंबर है कि कौन सा दर्रा सिक्किम को चीन के तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है? कौन सा दर्रा है जो चीन और तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र को जोड़ता है? तो वो हो जाएगा आपका नाथुला दर्रा। कौन सा? नाथुला दर्रा, ठीक है। 79 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित दर्रों सॉरी निम्नलिखित करों में से किसे गंतव्य आधारित कर कहा जाता है? गंतव्य आधारित कर कहा जाएगा तो ये हो जाएगा आपका वस्तु एवं सेवा कर को ही गंतव्य आधारित कहेंगे, ठीक है ना। अठारह सौ उनचास में परमहंस मंडली की स्थापना कहाँ की गई थी? अठारह सौ उनचास में परमहंस मंडली की स्थापना कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था आपका बॉम्बे में, याद रखिए बॉम्बे में परमहंस मंडली की स्थापना किया गया था।
बारहवीं शताब्दी के दौरान, बारहवीं शताब्दी के दौरान कर्नाटक में वीरशैव परंपरा या लिंगायत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? ठीक है, तो इसका किसने किया था इसका नेतृत्व? बासवन्ना ने, वास वासवन्ना ने किया था, वासवन्ना ने। बिरासी नंबर क्वेश्चन है जनगणना 2011 से। 2011 के जनगणना के अनुसार कौन से केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे कम रहा? सबसे कम 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व कौन सा केंद्र शासित प्रदेश का? तो वो था अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह हो जाएगा। अब देखिए इधर करेंट अफेयर दिया गया है, चूंकि ये करेंट है, करेंट भी चार पाँच क्वेश्चन, सात क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन जो भी पूछे, पर सात आठ से ज़्यादा नहीं पूछेगा। करेंट का भी क्वेश्चन हमारे पेपर में आने वाले हैं, है ना, आपके पेपर में आने वाले हैं। तिरासी में क्या है, दो जून 2023 को विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव किसे नियुक्त किया गया था? बताइए किसको? सेलेस्ते राउलो को, सेलेस्ते राउलो को पहली महिला नियुक्त किया गया है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 न्यूयॉर्क यानी अमेरिका में आयोजित किया गया था। किस राज्य के मिर्चा चावल, कौन से चावल है? मिर्चा चावल को जीआई टैग प्रदान दिया गया, जीआई टैग प्रदान किया गया। किस राज्य के चावल है मिर्चा चावल? तो ये बिहार के है, बिहार बोर्ड की है, सॉरी बिहार के एग्जाम है तो बिहार के है। ठीक है, आइए इसे देख लीजिए क्या कहा जा रहा है इसमें। सीबीआई का नया अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया? तो सीबीआई के जो नया अध्यक्ष बने हाल फिलहाल में संजय कुमार अग्रवाल को बनाया गया है। संजय कुमार अग्रवाल सीबीआई के नए अध्यक्ष बने। अगस्त 2023 में केंद्रीय कैबिनेट ने 6.4 लाख गांवों को ब्रॉडबैंड से जोड़ने हेतु कितनी राशि की मंजूरी दी है? अगस्त 2023 में केंद्रीय क्या है, केंद्रीय कैबिनेट ने 6.4 लाख रुपया गांवों को ब्रांड से जोड़ने हेतु बनाया गया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फिर आपके अगले नंबर जो क्वेश्चन है वो इंग्लिश से है, आपका इंग्लिश पेपर से अगले नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि choose the correct sentence, I came here yesterday. देखिए सही में यस्टरडे तो लगा हुआ है और आप जानते हैं कि जब यस्टरडे है, आने वाला बीता हुआ कल है, तो उसमें हम लोग वर्ब टू का यूज करेंगे और कम का वर्ब टू क्या हो जाएगा, केम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए तो राइट होने वाला है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो गया।
89 नंबर के क्या कहा जा रहा है, 89, 89 देख लीजिए। Choose the meaning of the idiom. Idiom क्या है कि इन वन एंड टू, एक में दो क्या होगा, इन अ स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा, एक में दो स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा ना, एक में दो भाग ऐसे कर लीजिए, समझ लीजिए, तो स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा। ठीक है, 90 नंबर क्वेश्चन है कि निम्न, sorry, choose the correct word for the group of the word a place for breasting. जहाँ पे कुश्ती लड़ाया जाता है, कुश्ती होता है, उसको क्या कहते हैं, एरिना कहते हैं। एरिना मतलब अखाड़ा, उसको अखाड़ा कहेंगे। ठीक है, ये चीज़ें आपको क्लियर हो पा रही है, क्लियर हो रही होगी। नेक्स्ट क्या था, ए, अ, 90, किसने कौन सा देखे, 90 देखे ना, तो इक्यानवे नंबर क्वेश्चन ले लीजिए, आपके सामने हो गया 91 नंबर का 91 कि फिर find the error in the sentence given below. Error क्या होगा, there were a time when, तो देखिए यही समझ लीजिए कि जो देयर है इसके साथ क्या वर का यूज करेंगे, वॉज का यूज हो जाएगा, वॉज टाइम, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसमें एरर है। ठीक है, 92 नंबर में क्या है, fill in the blank with appropriate word. Appropriate word का, अ, फिल इन द ब्लैंक करना है। The story dash me to make up my mind. ठीक है, एक ऐसी स्टोरी जिसने मुझे इंस्पायर कर दिया, इंस्पायर किया हमारे माइंड को, क्या किया, एक बढ़िया सा हमें एक स्टोरी सुनाया, माइंड हमारा फ्रेश हो गया, ये मान लीजिए ऐसे। ठीक है, 93 नंबर कि विद्युत बल्ब में आमतौर पर रासायनिक रूप से निष्क्रिय गैस, निष्क्रिय गैस जैसे हाइड्रोजन ऑक्सीजन क्या भरा जाता है। ये पूछ रहा है कि विद्युत, अ, जो बल्ब है उसमें निष्क्रिय गैस भरी जाती है, तो बताइए कि निष्क्रिय गैस कौन है इनमें से, तो नाइट्रोजन है निष्क्रिय गैस, नाइट्रोजन। 94 का देख लीजिए कि प्रकाश बल्ब का फिलामेंट बनाने के लिए डैश धातु का उपयोग किया जाता है। प्रकाश का जो बल्ब है ना, प्रकाश बल्ब में कौन सी धातु, टंगस्टन लगाया जाता है, और नाइक्रोम कहाँ लगाया जाता है, विद्युत हीटर में। 95 कह रहा है कि निम्न में से किस धातु में अधिकतम ताप चालकता होती है, तो सबसे अधिक जो होगा तांबा में होगा, उसके बाद आपका कॉपर में होगा, तब होगा एल्युमिनियम में, उसके बाद लोहा, इस तरीके से होता है। ठीक है, 96 नंबर क्वेश्चन कि यदि किसी दर्पण की फोकस लंबाई प्लस फिफ्टीन है तो वह कौन सा दर्पण होगा। तो 15 16 से मतलब नहीं है, मतलब है हमें पॉजिटिव से, पॉजिटिव होता है उत्तल दर्पण और निगेटिव रहता तो होता है अवतल दर्पण। ठीक है, पांच प्रतिरोध जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध वन बाई फाइव ओम है का उपयोग करके कितना निम्न निम्नतम प्रतिरोध बनाया जाएगा? तो एक बाई फाइव है ना, तो इस तरीके से one by one by five plus one by five जब इस तरीके से जोड़ेंगे ना पांचों को लगातार तो एक बट्टे पच्चीस आएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, लीजिए अब लास्ट क्वेश्चन बच गया है, तीन क्वेश्चन। त्रिलोकी किस समास का उदाहरण है? त्रिलोकी आपका किसका हो जाएगा? द्वंद्व तो होगा नहीं, द्विगु समास त्रिलोकी हो जाएगा। सॉरी सॉरी त्रिलोकी आपका द्विगु समास, हाँ ठीक है, त्रिलोकी आपका द्विगु समास हो जाएगा, है कि नहीं? त्रिलोकी द्विगु समास हो गया। राजसु में कौन विभक्ति है? राजसु आपका सप्तमी विभक्ति हो जाएगा, राजसु सप्तमी विभक्ति है। हंड्रेड क्वेश्चन है कि धनहीन किस समास का उदाहरण होगा? धनहीन किस समास का उदाहरण होगा? तो धनहीन हो गया तत्पुरुष समास का। ठीक है दोस्तों, और मिलेंगे कल नेक्स्ट वीडियो में लेकर के। ठीक है, आने वाला जो हमारा वीडियो है वो चक्षु पब्लिकेशन का लेकर के आएंगे, तो आप करना चाहते हो उसको प्रैक्टिस तो हमें अब कमेंट में बता दीजिए, हम उसका वीडियो बना के डाल देंगे। Thank you, thanks for watching video.